हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल nextrojgar में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में आई हुई प्रोजेक्ट वैकेंसी की। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर देख सकेंगे आप, blockchain and machine learning powered by unified video KYC framework. तो ये प्रोजेक्ट का नाम है और कोलैबोरेशन बहुत सारे हैं, जैसे देख सकते हैं I D R B T I I triple I T Hyderabad है। देन उसके बाद आपका यहाँ पे ministry of electronic and information technology. तो इन सारे ही जो फंडिंग एजेंसी के थ्रू ये रिसर्च को कंडक्ट किया जा रहा है और इनके लिए जो पोजीशंस निकाले गए हैं ये देख सकते हैं, जैसे कि ये टाइटल है प्रोजेक्ट का, उसके बाद इस इनके जो प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर हैं डॉक्टर नितिन खन्ना जी हैं और उनका यहाँ पे फुल एड्रेस लिखा हुआ है। आप वेबसाइट पे जाके उनकी प्रोफाइल चेक कर पाएंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी की, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी इस जॉब के लिए, तो ये यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, जैसे कि primary project related work research work होंगे, जिनमें कोडिंग्स होंगे, आपके डेवलपमेंट हो गए, डेटा कलेक्शन, इन सारे। आ, उसके बाद फिर work focus on various aspect of the video KYC। तो ये आ, जो है प्रोजेक्ट का नाम हो गया और उनमें जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी वो। देन उसके बाद यहाँ पे हम पोजीशंस की बात करें कि कितने कितने पोस्ट या किस टाइप से पोस्ट पोस्ट निकाले गए हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रोजेक्ट मैनेजर की वैकेंसीज़ हैं और इसके लिए पीएचडी डिग्री, डॉक्टरल की डिग्री मांगी गई है। और प्लस अगर आपने अगर एम ई एम टेक किया है तो आपको चार साल का रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए चाहिए। अगर आपने बी या बी टेक किया है तो सेवन इयर्स का। और सैलरी की बात करें तो एटी थाउजेंड यहाँ पे पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। फिफ्टी ईयर एज लिमिट रखा गया है और यहाँ पे दो पोजीशन निकाले गए हैं प्रोजेक्ट मैनेजर के। उसी तरीके से हम बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर सॉफ्टवेयर डेवलपर की, तो यहाँ पे ये देख सकेंगे आप क्वालिफिकेशन को, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है एम ई या M tech with minimum one year of relevant work experience, या फिर आपने बी या बी टेक किया है तो तीन साल का आपको रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। एमएससी या एमसीए किए हैं तो आपको पाँच साल का, और यहाँ पे सैलरी दी हुई है। और सेवन पोजीशन निकाले गए हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए, सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए, तो आप लोग देख सकेंगे। और फोर्टी फाइव पे ईयर एज लिमिट तक आप अप्लाई कर पाएंगे। उसी तरीके से हम बात करें प्रोजेक्ट इंजीनियर, तो क्वालिटी एंड इंश्योरेंस या फिर एनालिस्ट कह सकते हैं, इंजीनियर की वैकेंसीज़ हैं। और यहाँ पर क्वालिफिकेशंस लिखा हुआ है, सैलरी यहाँ पे मेंशन की हुई है। आठ पोजीशन निकाले गए हैं इसके लिए। आ, देखेंगे चालीस हज़ार से पचास हज़ार की सैलरी आपको दी जाएगी। फोर्टी फाइव ईयर्स इसमें भी एज लिमिट रखा गया है। अगर क्वालिफिकेशंस की बात करें तो एम ई एम टेक मांगा गया है, या फिर आपने अगर बी टेक किया है आ, या फिर बी बी किया है तो आपको दो साल का यहाँ पर रिसर्च एक्सपीरियंस या फिर रेलेवेंट एक्सपीरियंस मांगा गया है। एम एस सी या एम सी अगर आपने किए हैं तो तीन साल का। और ये सारे ही जो क्वालिफिकेशंस होते हैं वो यूजी और पीजी के डिग्री के जो कंप्यूटर साइंस है या फिर आईटी है या ई ए सी ई है तो उसके अदर रेलेवेंट डिसिप्लिन से मैच खानी चाहिए तो आप अप्लाई कर पाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वैकेंसीज़ हैं टेक्निकल इंजीनियर की, तो उसके लिए आपको इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं आप या फिर एमएससी किया है तो आप अप्लाई कर पाएंगे, या फिर साइंस ग्रेजुएट हैं और आपको दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पे एज लिखा हुआ है thirty five year last. Then यहाँ पे दो पोजीशन है। सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार है। देन उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं प्रेफरेंस किनको दिया जाएगा, जिन्होंने वर्क किया है इन सारी ही चीज़ों पे। और ये जो टाइम पीरियड होगा ये वन ईयर का होगा इस प्रोजेक्ट का। देन उसके बाद इसको एक्सटेंड किया जा किया जा सकता है। लास्ट डेट है अगर एप्लीकेशन करने की तो बीस मई 2022 है। और इसके लिए आपको इंटरव्यू कब कंडक्ट किए जाएंगे तो ये इंटरव्यू का डेट देख सकते हैं आप, सत्ताईस मई है। तो पहले आपको ऑनलाइन यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना होगा किस तरीके से, तो ये मेंशन किया हुआ है। आप वेबसाइट पे जाएंगे जैसे ही iit bhilai की, तो यहाँ पे आप देखेंगे एप्लीकेशन फॉर्म जिस पे अटैच होगा और ये लिंक दिया हुआ है, तो उस पे जाके आप अप्लाई कर पाएंगे। देन उसके बाद शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा कैंडिडेट को, फिर इंटरव्यू, देन उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। और यहाँ पे कुछ नियम और शर्तें लिखी हुई है, जैसे कोई टी डी ए, टी ए या डी ए नहीं दिया जाएगा, और the P I shall not be responsible for postal carrier delay. तो इन सारी ही चीज़ों को आप पढ़ सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो, ये वैकेंसी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद। बने रहिए नेक्स्ट रोजगार के साथ।